नमस्ते भारत, कैसे हैं आप सभी लोग? सबसे पहले तहे दिल से मैं शुक्रिया अदा अदा करना चाहती हूँ हमारे सभी जो डिस्ट्रीब्यूटर्स हैं या मेरे जो सभी जुड़े हुए लोग हैं, मेरे परिवार से जुड़े हुए लोग हैं, मैं आपको बता नहीं सकती कि पहले तो मैं कितनी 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 हैप्पी हूँ, है ना। सबसे पहले अगर मेरी आवाज़ अच्छे से आ रही है तो आप comment में बता सकते हैं कि मेरी आवाज़ आ रही है, और अब कनेक्टेड है तो आप comment में साथ में जवाब भी दे सकते हैं। तो हमारे शेफ भाई मुझे सबसे पहले दिखे हैं, तो welcome chef भाई, एंड I think कोई और भी हैं जुड़े हुए। और okay, welcome welcome welcome, good evening chef भाई, गुड इवनिंग। सो आप सब लोगों का तहे दिल से या या thank you भाई, thank you so much, thank you so much. सबसे पहले तो मैं थैंकफुल होना चाहती हूँ और मैं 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 ग्रेटिट्यूड अगर मैं अपना आपको जाहिर करूँ, अगर मैं शुक्राना अंदाज से आपको बात करूँ तो मैं बता नहीं सकती कि मैं कितनी खुश हूँ और मैं ईश्वर की कितनी शुक्रगुजार हूँ। और अपने पिछले जो मेरी जर्नी रही इस direct selling industry में, मतलब मैं ये फील करती हूँ कि मैंने टीम नहीं, मैंने परिवार बनाया है और सच में हमने परिवार को कमाया है। एक परिवार जहां पर आप जुड़ते हैं, जो जो आपके हाथ में नहीं है, ईश्वर है ना आपको जिस घर में पैदा करता है वहां पर आपके एक रिश्ते बनते हैं, माँ पापा भाई बहन, राइट। ऐसे हमारे बड़े प्यारे प्यारे रिश्ते होते हैं और उन रिश्तों से हटके एक और परिवार बनता है हमारा। और वो परिवार जब इस इंडस्ट्री में बनता है और इस इंडस्ट्री में ये जो परिवार है, ये जो कमाल का परिवार है, मैं इसका तहे दिल से शुक्रगुजार करती हूँ। पिछले एक दो महीने में जो भी चीजें हुई, राइट, उसके बाद जो हमारा परिवार हमारे साथ एकजुट है, ये इस इंडस्ट्री के लिए बहुत बड़ी मिसाल है। आपकी एकता, आपकी एकजुटता, आपकी unity and hats off, hats off, ये अकेले संभव नहीं है, ये आप सब लोगों के साथ संभव है। तो शुक्रगुजार हूं, तहे दिल से शुक्रगुजार हूं, दिल से मैं आभारी हूं आपकी। साथ में हर एक डायरेक्ट सेलर जो इस इंडस्ट्री से जुड़े हुए लोग हैं, मैं उनकी, मैं जितना शुक्रिया अदा करूं उतना कम, because मैं हमेशा बोलती हूं direct selling industry कोई आ, ऐसी इंडस्ट्री नहीं है कि यहां पर सिर्फ अच्छे लोग होंगे और बुरे नहीं होंगे, राइट। दुनिया के हर एक जगह, हर एक प्लेटफॉर्म पर, हर एक स्टेट में, हर एक गांव में, हर एक शहर में अच्छे लोग भी हैं, बुरे लोग भी हैं। हर एक व्यापार में अच्छे लोग भी हैं, बुरे लोग भी हैं। जॉब में अच्छे लोग भी हैं, बुरे लोग हैं। तो गली मोहल्ले में भी अच्छे लोग हैं, बुरे लोग हैं, राइट। तो इस इंडस्ट्री में भी अच्छे लोग हैं, बुरे लोग भी हैं। लेकिन अगर अच्छे लोग अपना प्रयास करते रहें तो जो अच्छे लोग हैं वो जुड़कर अपना लाभ ले लेंगे। लेकिन अगर अच्छे लोग बुरे लोगों से डरकर, बुरे लोगों के कारण अपना रास्ता बदल देंगे, उस जगह से हट जाएँगे, उस इंडस्ट्री को छोड़ देंगे, उस इंडस्ट्री में काम ही नहीं करेंगे, तो फिर हम मतलब इस इंडस्ट्री से सारे अच्छे लोग गायब हो जाएँगे। तो एटलीस्ट अच्छे लोग तो यूनिटी में रहे, अच्छे लोग तो एक साथ रहें। And thank you so much, आप सब लोग एक साथ हो, हम सब साथ हैं, हम यूनिटी के साथ अच्छी दिशा में अग्रसर हो रहे हैं। नाउ जैसा आप सब लोगों को पता है, मेरा पिछला लाइव में मैंने आप लोगों से जो डिस्कशन किया था, तो हम पुरानी बातों से एक कदम और आगे चलते हैं, और वो है नाउ हमने किस कंपनी को शुरुआत की। तो मुझे बताते हुए बड़ी खुशी हो रही है कि हमने एस्टोनिया वन के साथ अपनी इस जर्नी को शुरू कर दिया है। एक बार फिर से बाउंस बैक करने की तैयारी, एक बार फिर से रीस्टार्ट करने की तैयारी। और इस बार मैंने पिछले लाइव में भी कहा था, मेरे जुड़ने का एक ही मिशन है, और वो मिशन ये है कि मेरी लास्ट ऑर्गेनाइजेशन में 22 लाख रुपए महीने का हाईएस्ट चेक पहुँचा था, और इस बार मैं इस टारगेट के साथ अपनी जर्नी को रीस्टार्ट कर रही हूँ कि ये चेक मेरी टीम का होगा। ये 22 लाख के चेक मेरी टीम के बनेंगे। ये 22 लाख के चेक मेरी टीम में जो डिस्ट्रीब्यूटर तेजी से वर्क कर रहे हैं, ईमानदारी से वर्क कर रहे हैं, इस बार उस बड़ी सफलता पर उनका नाम होगा। और उस कारण जो रिस्पॉन्स मिला है आप लोगों का, मैं पिछले दो तीन दिन से, है ना, मैं मैं अगर बोलूं पिछले दो तीन दिन से क्या, पिछले उस वीक से या पूरे पीछे उस लाइव के बाद से इतने कॉल हैं, इतने मैसेज हैं, सबके जवाब देना संभव नहीं था। बहुत सारे लोगों के जवाब दिए, बहुत सारे लोगों को कॉल बैक भी किया, अभी भी बहुत सारे कॉल बैक पेंडिंग है, बहुत सारे व्हाट्सअप पेंडिंग है, तो उसके लिए मैं माफी भी मांगती हूँ आपसे, है ना, उसके लिए मैं आपसे तहे दिल से माफी मांगती हूँ। लेकिन हाँ, ये बात तय है, मैं टाइम निकाल निकाल के व्हाट्सएप के जवाब और कॉल के जवाब जरूर दूँगी। रही बात हमारे स्टार्टअप की, तो हम स्टार्टअप किस बेस पर कर रहे हैं, हम स्टार्टअप किस थॉट प्रोसेस के साथ कर रहे हैं, आज हम इसके डिस्कशन करेंगे, आज हम लाइव में इसकी बात करेंगे। तो अगर आपने ये लाइव लोगों तक शेयर कर दिया है, बहुत अच्छी बात है। जो लोग हमारे साथ कनेक्टेड हैं वो आप अपनी टीम को भी लाइव शेयर कर दीजिए, अपने ग्रुप में भी लाइव शेयर कर दीजिए। एंड uh, मैं अगेन पहले फिर से शुक्रिया अदा करूँगी इस इंडस्ट्री से जुड़े हर एक व्यक्ति का। आप बहुत कमाल का काम कर रहे हैं। और अमिताभ कांत जी जो नीति आयोग के सीईओ हैं, मुझे बड़ी अच्छी लगती है उनकी एक बात, वो कहते हैं कि direct selling profession most respectable profession है। और जैसी जब मैं इस वर्ड को सुनती हूँ ना, तो मुझे अपने ऊपर बड़ा गर्व होता है, मुझे आप सब डिस्ट्रीब्यूटर पर बड़ा गर्व होता है कि हम बहुत ही सम्मानजनक कार्य कर रहे हैं, राइट। एक लाइन वो और बोलते हैं, बोलते हैं इस इंडस्ट्री में इतनी ताकत है कि ये इंडस्ट्री भारत की इकोनॉमी ग्रोथ की ड्राइवर साबित हो सकती है।
और जैसी जब मैं ये लाइन सुनती हूँ तो मैं फिर से एक्साइटेड हो जाती हूँ कि मैं एक ऐसे कार्य को कर रही हूँ जहाँ पर हर एक बिल प्योर जीएसटी टीडीएस के साथ में जब कटता है तो हम भारत की इकोनॉमी बहुत बड़ा सपोर्ट करते हैं। यहाँ पर हर एक डायरेक्ट सेलर टीडीएस कट कर उसको पे आउट मिलता है। यानी पहले से ही बड़ी ही ईमानदारी के साथ इस इंडस्ट्री में काम चल रहा है, जिससे भारत की इकोनॉमी को बहुत सपोर्ट मिलता है। और मैं हमेशा से इस बात पे बिलीव करती हूँ कि अगर कोई काम भारत की इकोनॉमी को ग्रोथ दे सकता है तो पहले तो एज अ डिस्ट्रीब्यूटर मुझे ये काम जरूर करना चाहिए, एज अ भारतीय होने के नाते मुझे ये काम जरूर करना चाहिए। और अगर किसी काम में भारत की इकोनॉमी को ग्रोथ करने का दम है तो आप और मेरी इकोनॉमी तो ऑटोमेटिकली ग्रो करेगी, राइट? तो एक ऐसे भव्य बिजनेस में, एक ऐसे विशाल बिजनेस में, एक ऐसे बिजनेस के अंदर जहाँ पर बड़े-बड़े अच्छे व्यक्ति इसके अच्छे होने का दावा करते हैं, तो उसमें स्वागत है आप सभी का। इसलिए हर डायरेक्ट सेलर पे मैं प्राउड फील करती हूँ, हर डायरेक्ट सेलर की मैं शुक्रगुजार हूँ, क्योंकि सबके मिलने से, सबकी एकजुटता से इस इंडस्ट्री के लिए बहुत बड़ा काम होता है। नाउ मैंने जिस इंडस्ट्री में, जिस कंपनी का चुनाव किया है उसके कुछ पाँच पैरामीटर हैं, जिसमें से सबसे पहला पैरामीटर है एथिक्स। मैं हमेशा बोलती हूँ एथिक्स का पहला मतलब यह है कि डायरेक्ट सेलर ने सेल दी, उसको ईमानदारी से उसका पे आउट मिलना चाहिए, राइट? तो यस यस, जो हमारे साथ काम कर रहे हैं ऑन टाइम पे आउट मिलेगा। नंबर टू, डायरेक्ट सेलिंग में मुझे दूसरा एथिक्स जो समझ में आता है, ये मेरा पॉइंट ऑफ व्यू है, ये मेरा एंगल है, राइट? और आप इसमें सहमत कर सकते हैं, और आप चाहे तो आप, आपका जो विचार हो, है ना, आपका विचार के लिए भी हम जो है आ, सलाम करते हैं। नाउ सेकंड जो मेरे लिए एथिकल है, जो मैं जिस एंगल से मैं एथिक्स को देखती हूं, अगर आज कोई व्यक्ति 2024 चल रहा है, 2024 में अगर किसी की ज्वाइनिंग लग गई, अब चाहे वो एक आम पर्सन है, है ना, वो एक नौकरी करता है, और कल 2025 में, ध्यान से सुनना, कल 2025 में इंडस्ट्री के कोई अच्छे व्यक्ति, है ना, जिनका इंडस्ट्री में दो लाख, पांच लाख, दस लाख के चेक रहे हो, और वो इस कंपनी को जोड़ना चाहें, तो उन्हें 2024 में जुड़े हुए लोगों के ऊपर आईडी नहीं मिलनी चाहिए। अगर आप मेरी इस बात से सहमत हैं तो मुझे जवाब में यस लिख कर दीजिए। अमनप्रीत भैया, सुनील भैया, है ना, बालकर जी, बहुत सारे लोग, कपिल द्विवेदी जी, है ना, इंडस्ट्री में पुराने लोग हैं आप लोग, मुझे इस पर आप अपना विचारधारा व्यक्त कीजिए। क्या ये आप भी एथिकल में ये मानते हैं, ऐसा होना चाहिए? राजीव जी जो है बहुत अच्छे से इन्होंने एक इंटरनेशनल कंपनी को काम किया और लाख रुपए प्लस का इनका चेक रहा था और साथ में इंटरनेशनल ट्रिप भी लिया। आप आप सहमति दीजिएगा मुझे, है ना? बहुत अच्छे अच्छे, बहुत ही एक्सपीरियंस लोग साथ में जुड़े हैं। अमनप्रीत भाई एक बहुत अच्छी इंडियन कंपनी में लाख रुपए प्लस के इनकम पे रहे हैं। अमन भाई, आप भी अपना जो है रिव्यू मुझे जरूर दीजिएगा। शैब भाई भी एक इंडियन कंपनी में रहे और आपने बहुत अच्छे से मेहनत की जॉब के साथ में और आज डायरेक्ट सेलिंग में एक बहुत अच्छा कंट्रीब्यूशन देते हैं। शैब भाई, आप भी अपना जो है विचारधारा प्रेरित कीजिए। विजय विजय शंकर भैया भी यहाँ पे मेरे साथ जुड़े हो। ये भी एक लास्ट एक इंडियन कंपनी में हमारे साथ कनेक्टेड थे, पहले भी एक इंडियन कंपनी में बहुत अच्छे से रहे, जॉब के साथ इन्होंने डायरेक्ट सेलिंग को शुरुआत की और आज एक बहुत बड़ा कंट्रीब्यूशन देते हैं। विजय जी, आप भी जरूर बताएं। हमारे हंसदास भैया है ना, हमेशा मुझे छोटी बहना कहकर बात करते हैं और इंडस्ट्री में बहुत अच्छा कंट्रीब्यूशन हंसदास भैया की तरफ से भी गया है, प्लीज बताएं। निर्मल सिंह जी लास्ट ऑर्गेनाइजेशन में लाख रुपए प्लस के पे आउट पे रहे, बहुत बड़ा काम किया उन्होंने, है ना। आप भी मेरे साथ जुड़े हुए हैं, जरूर आप भी अपनी विचारधारा प्रेजेंट कीजिए यहाँ पर। कोमल सिंह जी हैं, है ना, रामजी लाल जी हैं, अगेन ये भी एक डायरेक्ट सेलर हैं, बहुत अच्छे तरीके से डायरेक्ट सेलिंग इंडस्ट्री में काम कर रहे हैं, है ना। विवेक जी ने बहुत बड़ा, है ना, मैं मैं जब पुणे जाती हूँ तो मुझे ऐसा लगता है कि मैं अपने घर पर हूँ, राइट। मुझे इतना प्यार इनके परिवार से मिलता है, भैया भाभी से, पूरा परिवार हमारे साथ जो है बड़े प्यार से कनेक्टेड है। मैं चाहूंगी ये विचारधारा आप भी प्रेजेंट करें, राइट। मनीष भैया भी लास्ट ऑर्गेनाइजेशन में बहुत जबरदस्त है ना थे हमारे साथ और अभी डायरेक्ट सेलिंग में भी एक अच्छा कंट्रीब्यूशन देते हैं। पिछले ऑर्गेनाइजेशन इनके बहुत अच्छे रहे, राइट। आदित्य कौल जी भी कनेक्टेड है मेरे साथ में। आदित्य कौल जी ने करोड़ों के पे आउट हमारे साथ कमाए। सुभाष तिवारी जी कनेक्टेड हैं और बहुत अच्छे से, मैं नहीं बोलना चाहूंगी क्योंकि आप एक बहुत अच्छी जगह जॉब भी करते हैं और उसके साथ डायरेक्ट सेलिंग में एक अच्छा कंट्रीब्यूशन देते हैं। दिनेश खंडेलवाल भैया की बात मैं क्या बोलूं, है ना, आ, बोलते हैं ना कि तलवारों की आ, धारों से जो बचाए वो ढाल है और डायरेक्ट सेलिंग इंडस्ट्री में जो इतिहास बना है वो दिनेश खंडेलवाल है। तो सुपर ये कपल ने काम किया हमारे साथ, परमानंद भैया, यश जी, प्रीति शर्मा जी, राइट। मैंने एक सवाल किया तो मैं चाहूंगी कि आप मुझे उसका जवाब दें। क्या आप भी इस एथिक्स के लिए एग्री करेंगे? 2024 में भले वो एक आम लड़का हो, भले वो एक आम सी लड़की हो, उसने ज्वाइन कर लिया अगर, तो कल 2025 में इंडस्ट्री के टॉप वन भी आ जाएं तो उन्हें ऊपर आईडी नहीं मिलनी चाहिए। वो 2025 में बिल्कुल उनको वो रेस्पेक्ट मिलनी चाहिए जो रेस्पेक्ट उन्होंने कमाया है, उन्हें वो उन्हें वो वैल्यू मिलनी चाहिए जो उन्होंने कमाया है, that's okay. लेकिन आईडी 2025 में उनकी नई रजिस्टर्ड हो और वो वहां से अपनी जर्नी को शुरू करें। सम्मान, रेस्पेक्ट अपनी जगह है और पुराने लोगों के साथ बेईमानी करना बहुत गलत बात है। आप रेस्पेक्ट दें, जो इस इंडस्ट्री के अच्छे लोग हैं, पुराने लोग हैं, उन्हें रेस्पेक्ट दें, उन्हें रिगार्ड दें, उन्हें रिकॉग्निशन दें।
लेकिन उन्हें पुराने लोगों के ऊपर आईडी नहीं। जो ऑर्गेनाइजेशन अपने पुराने लोगों के साथ में इस तरीके की बेईमानी करती है, मैं उसे अनएथिकल मानती हूँ। क्या मेरे साथ सपोर्टेड है इस बात को लेकर? और विश्वास से कह सकती हूँ, हमने ये पहले भी अप्लाई किया है अपनी ऑर्गेनाइजेशन में, और ये हम इस ऑर्गेनाइजेशन में भी डे वन से अप्लाई कर रहे हैं। डंके की चोट पर आप टेबल टॉक कर सकते हैं किसी से भी कि ये हमारे यहाँ नहीं होता, नहीं मतलब नहीं होता। अच्छा है आप लोगों के लिए, बढ़िया चीज है क्या ये? क्या ये आप लोगों के लिए बढ़िया चीज है? और मैं विश्वास दिलाती हूं, जिस कंपनी में ये होगा, एथिकल प्रैक्टिस करेगी वो, बाद में आए हुए लोगों को ऊपर आईडी नहीं मिलेगी। उस ऑर्गेनाइजेशन में छोटे लीडर भी बड़े होंगे, उस ऑर्गेनाइजेशन में फ्रेशर भी बड़े होंगे। ध्यान से सुनना, अदरवाइज तो फिर क्या अंतर रह गया इस इंडस्ट्री और बाकी इंडस्ट्री में? अगर बड़े ही बड़े बनेंगे, अमीर ही अमीर बनेंगे। ये इंडस्ट्री थी ना जहां पर गरीब भी बड़ा बनेगा, जहां पर छोटा आदमी भी बड़ा बनेगा, जहां पर आज जिसको कोई नहीं जानता कल वो स्टार बन जाएगा। हम्म, तो हम इसको बहुत ही एथिकली फॉलो कर रहे हैं और हंड्रेड परसेंट करेंगे, हंड्रेड टेन परसेंट करेंगे। तो आपका पोजीशन सिक्योर है, आपकी पोजीशन सिक्योर है, आपकी प्लेसमेंट सिक्योर है, कल आपके ऊपर कोई नहीं आएगा, ये ध्यान रखिएगा। ये मैं विश्वास दिला रही हूं, ये हमारी ऑर्गेनाइजेशन आपको विश्वास दिलाएगी। और कल कभी ऐसा मिल जाए तो बताइएगा, किस विश्वास के साथ मैं आपको बोल रही हूं, आप समझ सकते हैं। हाँ, तो एथिकल, तो एथिकल में पहला पे आउट टाइम पे मिलना चाहिए, एथिकल में दूसरा, आज जो प्लेसमेंट हो गई कल उसके ऊपर कोई नहीं, बाद में जुड़ा हुआ आदमी ऊपर नहीं आएगा। हाँ, रिस्पेक्ट हम उसकी करेंगे, उसको रिकॉग्निशन हम करेंगे, लेकिन वो ज्वाइन नीचे करेंगे, है ना। नंबर तीन, नंबर तीन and very important, very very important, taxes, GST, है ना, जो गवर्नमेंट की चीजें होती हैं उसमें भी एथिकल रहना है। And number four and very important, जो आप प्रोडक्ट दे रहे हैं, जो आप क्वालिटी दे रहे हैं, आप उसको लगातार बरकरार रखें। और मैं आपको विश्वास दिला रही हूं, इस एथिकल प्रैक्टिस को हम कर रहे हैं। बहुत बड़ा कारण है एस्टोनिया वन के साथ मेरे स्टार्ट करने का ये ethical practice. Number two, product पे आ जाते हैं। मैं हमेशा बोलती हूँ प्रोडक्ट बेस्ड कंपनी का, जब हम बोलते हैं ना प्रोडक्ट बेस्ड ऑर्गेनाइजेशन, यानी बेस क्या है? प्रोडक्ट। और जो आधार है, जो नींव है, अगर वो मजबूत होगी ना, तो फिर कितने भी मंजिला आप इमारत बना सकते हैं। हम नींव बहुत मजबूत कर रहे हैं। पहली बार आप एक ऐसी कंपनी को देखने वाले हैं जिस कंपनी में प्रोडक्ट 85% ऐसे होंगे जिनमें कोई ना कोई एक पेटेंटेड इंग्रेडिएंट होगा और वो मेंशन होगा उस बॉक्स के ऊपर। जैसे ही पेटेंट की बात आती है वैसे ही जो आप ये बोल रहे हैं कि प्रोडक्ट की क्वालिटी ऑटोमेटिकली वेरीफाइड है। 85% प्रोडक्ट जिसमें पेटेंटेड इंग्रेडिएंट्स होंगे, रिजल्ट बेस्ड प्रोडक्ट्स होंगे, क्वालिटी प्रोडक्ट होंगे। जब आप प्रोडक्ट के पैकेजिंग को देखेंगे ना, आपको पैकेजिंग देख के ही ना प्रोडक्ट से प्यार हो जाएगा। होता है ना फर्स्ट इंप्रेशन, प्रोडक्ट का इतना प्यारा इंप्रेशन आपके ऊपर पड़ेगा, राइट? अब जब प्रोडक्ट पे जैसी पेटेंट की बात आती है, जैसे ही क्वालिटी की बात आती है, जैसे ही रिजल्ट बेस्ड प्रोडक्ट की बात आती है, जैसे ही अच्छी पैकेजिंग की बात आती है, जैसे ही इंटरनेशनल क्वालिटी की बात आती है, प्राइस उड़कर आसमान पहुंच जाता है। तो मेरा तीसरा वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि प्राइस भी आपको ऐसे मिलेंगे कि आप जस्टिफाई कर पाएंगे, यार ये प्राइस बहुत सही देते हैं, और आपके मुंह से निकलेगा राइट प्राइस। क्या निकलेगा आपके मुंह से? राइट प्राइस। आप comment पे लिख भी सकते हैं राइट प्राइस, बेस्ट क्वालिटी। तो राइट प्राइस के साथ हम आपको प्रोडक्ट देंगे। मैं अभी अपनी बैंक के काम से गई थी, मैं जस्ट बैंक के काम से फिर ऑफिस पहुंची, और क्योंकि जब बैंक में अच्छी ट्रांजेक्शन हो रही होती है तो मैनेजर भी आपसे पूछता है यार आप करते ही क्या हो, है ना। नाउ मैंने बोला आप डायरेक्ट सेलिंग का आप, नाम आपने सुना है? बोली हाँ मैंने सुना है, राइट। तो उन्होंने अपने कुछ फैमिली मेंबर्स को बताया ये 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 ऐसे, तो बता मैं आपको क्या बोलूं, और ये बिल्कुल सच है। उन्होंने बोला कि मेरे एक रिलेटिव हैं जो मुझे हमेशा कॉल करते हैं, जब भी उनका कुछ वॉल्यूम घट रहा होता है तो वो मुझे कॉल करते हैं कि मैम, जो भी उनका रिलेशन लगता होगा, मैं जस्ट मैम बोल रही हूँ कि आ, मेरा ना सात हजार रुपए की सेल घट रही है, मेरी ना आठ हजार रुपए की सेल घट रही है, तो आप ऑर्डर दे दो। तो कह रहे हम ले लेते हैं बिकॉज सामान तो बाहर का लेना ही है, बट मुझे ऐसा लगता है कि यार कुछ ओवर प्राइस चला गया। ध्यान से सुनना, कितनी बड़ी बात वो बैंक मैनेजर मेरे से बोल रही थी। पता है मैंने उन्हें क्या बोला? मैंने कहा मैम पिछले पांच साल से हमने राइट प्राइस का मिशन चलाया हुआ है। ध्यान से सुनना, आप डायरेक्ट सेलिंग की बात से ना हट के मार्केट की बात पर आए कि हमारे प्रोडक्ट को अगर इंसान परचेज भी करना चाहे रिलेशन के कारण और वो ले भी ले, बट उसको फीलिंग क्या आ रही है, यार थोड़ा प्राइस ज्यादा ले लिया, थोड़ा प्राइस हमने ज्यादा दे दिया। मैंने उन्हें बताया मैम हमने इस थ्योरी पर काम किया, राइट प्राइस पर। मैं आपको आश्वासन देती हूँ कि मैं जिस कंपनी को शुरू कर रही हूँ वो राइट प्राइस पर काम कर रही है। और वो सुन के वो बहुत हैप्पी हुई, मैम अगर ऐसा है तो ये सच में ये तो कमाल है।
राइट? मैंने कुछ प्रोडक्ट के उनको प्राइस बताए, है ना, एंड वो बहुत सुनकर हैप्पी हुई, बोली फिर तो कोई दिक्कत नहीं है। मैंने कहा मैम हमारे ऑर्गेनाइजेशन में यही तो सबसे बड़ी बात है, या तो आप हमारे प्रिफर्ड कस्टमर बन जाएँगे या आप हमारे साथ हमारे डायरेक्ट सेलर बन जाएँगे, तो दोनों में से कोई एक चीज के साथ आप हमारे साथ जुड़ जाओगे। बोले अब काम हो सकता है, राइट। तो प्राइस का मैं आश्वासन दे रही हूँ कि पेटेंटेड इंग्रेडिएंट के बावजूद राइट प्राइस होंगे। तो आप इसके लिए क्लैपिंग भी हमारे साथ दे सकते हैं, आप क्लैपिंग भी कर सकते हैं हमारे लिए, राइट। तो आप बेस्ट क्वालिटी डिलीवर कर रहे हो, पेटेंटेड इंग्रेडिएंट वाले प्रोडक्ट दे रहे हो, रिजल्ट बेस्ड प्रोडक्ट दे रहे हो और आप राइट प्राइस भी दे रहे हो। ये कमाल का कॉम्बिनेशन आपको एस्टोनिया वन में मिल रहा है, ये कमाल का combination, right. The next and very important fourth plan. मैं जब भी प्लान के बारे में सोचती हूँ तो मुझे ऐसा लगता है कि मैं मेहनती हूँ और लीडर हूँ, तो टिपिकल प्लान को भी हम क्वालिफाई कर जाएँगे। लेकिन मेरे प्लान देखने का एंगल थोड़ा डिफरेंट है, वो मेरा एंगल नहीं, मेरा पॉइंट ऑफ व्यू नहीं। हमारे प्लान के अंदर मैक्सिमम डिस्ट्रीब्यूटर बॉटम पर होती है, बॉटम पर एक बड़ी संख्या होती है, बहुत बड़ी संख्या होती है बॉटम पे। हमारा बॉटम कैसे सरवाइव करेगा? प्लान में अगर बॉटम को संभालने की पावर है और बॉटम को संभालती है मिडल लीडरशिप, तो क्या प्लान में मिडल लीडरशिप के लिए भी है कुछ? और आफ्टर डेट टॉप लीडरशिप। तो प्लान के जब तीन पार्ट देखें आप, तो मैं तीनों एंगल पर आपको ये आश्वासन देना चाहती हूँ कि हम कमाल कर रहे हैं। बॉटम भी, मिडल लीडरशिप भी, टॉप लीडरशिप भी, राइट। मैं आपको विश्वास दिलाना चाहती हूँ कि जो हमारा वेलकम बोनस, हमारी पहली इनकम वेलकम बोनस है ना, मतलब वो इतनी कमाल की इनकम है, इतनी कमाल की, क्योंकि नया डिस्ट्रीब्यूटर जो है ना वो प्लान की कैलकुलेशन में फंस जाता है। ध्यान से सुनना, नया डिस्ट्रीब्यूटर प्लान की कैलकुलेशन में फंस जाएगा, उसको नहीं पता बीवी पीवी, बिकॉज नया व्यक्ति है, उसे तो BV PV plan direct selling है ना, invitation, follow up, core steps, cardinal rules, ऐसी बहुत सारी चीजें समझनी है। इस बीच में जब वो एक सेल उठाकर लेकर आए तो क्या उसको कोई Profit आया? दैट्स वेरी इंपॉर्टेंट। उसने प्लान के अकॉर्डिंग क्वालिफाई किया, नहीं क्वालिफाई किया, ये सब साइड में करो यार। सबसे पहले एक नया व्यक्ति आया है और वो एक सेल निकाल के लाया, प्लान के अकॉर्डिंग उसने सेल निकाली। देखिए जब तक सेल नहीं हो तब तक तो कुछ भी नहीं दे सकते, है ना, ये तो मार्केट का दस्तूर है। जॉब में भी आपको जस्टिफिकेशन करनी पड़ती है अपनी सैलरी के लिए, बिजनेस के अंदर भी आपको उस तरीके से काम करना पड़ेगा ताकि आप Profit लें। सेम डायरेक्ट सेलिंग में मतलब सेल। अब जब हमारी सेल हुई तो वो व्यक्ति जो बॉटम का व्यक्ति है, क्या उसको Profit आया? मैं कहती हूँ एक सेल भी लेगा तो Profit आएगा। क्या प्लान डिजाइन किया है, हैट्स ऑफ प्लान डिजाइन करने वाले व्यक्ति को, हैट्स ऑफ, क्या ब्रेन लगाया है, राइट। एक नया व्यक्ति एक सेल भी लाया, उसके घर पैसा आएगा, सुपर। मतलब उसने प्रोडक्ट को सेल किया और वेलकम बोनस से उसको इनकम आ गई, खुश हो जाएगा, हैप्पी हो जाएगा। और मैं आपको बताती हूँ कि इस इंडस्ट्री में जब मेरा पहला चेक बना था, समथिंग 900 के आसपास का मेरा पहला चेक था, और विश्वास कीजिएगा मुझे इतनी खुशी हुई थी उस चेक की, है ना। और हमने ये सोचा था जब हमारा पहला चेक आएगा दादी के लिए, है ना, उस, उस पैसे से साड़ी खरीदी थी मैंने दादी के लिए, राइट। जब मेरा पहला एक बड़ा चेक आया था तो मैंने दादी के लिए गोल्ड चेन परचेज की थी, है ना। तो मतलब आप ये सोचो कि आप कनेक्ट करते हो अपने पे आउट को अपने फैमिली ड्रीम से। जब अच्छा पे आउट कमाया तो हमने अपने फादर के लिए भी जो है, दुकान ली, भागीरथ पैलेस पे गोदाम लिया, है ना। मेरी माँ का सपना था, बिकॉज गांव में हमारा बड़ा घर था, शहर में आकर छोटा घर हो गया, तो मेरी माँ का बड़ा एक सपना था कि हमारा शहर में भी बड़ा घर हो, हमारा शहर में भी बड़ा घर हो। सोचिए अब शहर में बड़ा घर और हमारे फादर साहब के लिए हम चार, हम भाई बहन, फिर मम्मी, दादी, चाचा, तो एक मतलब एक छोटी सी इनकम में शहर के अंदर सबको पालना, राइट। तुम्हारे फादर साहब जो कमाते हो ज्यादा बच ही नहीं पाता, अब ज्यादा बच नहीं पाएगा तो बड़ा घर कैसे लोगे आप? आपकी अर्निंग बचनी भी चाहिए ना, हमारी अर्निंग तो सब खर्च हो जा रही है, तो बड़ा घर का सोच ही नहीं पाते थे। ईश्वर की कृपा रही, आज ऑन रोड 80 फुटा रोड पे मेरे घर के जस्ट सामने रिलायंस मार्ट है, मेरे घर के जस्ट सामने हॉस्पिटल है, मेरे घर के जस्ट सामने मेरे एरिया की पुलिस चौकी है, मेरे घर के जस्ट सामने बैंक है, मेरे घर के जस्ट सामने मदर डेयरी है, राइट। और लगभग 3.5 करोड़ की कोठी है जो परचेज कर पाए हम इस इंडस्ट्री के कारण, इस इंडस्ट्री के कारण परचेज हुआ। थैंक यू गॉड। पता है क्यों? क्योंकि ethics, product, price, plan. Plan में सिर्फ लीडर को बने गलत है, प्लान में सिर्फ बॉटम को बने तो भी गलत है, बिकॉज अगर लीडर को नहीं बनेगा तो बॉटम को कौन संभालेगा, मिडल लीडर को नहीं बनेगा तो वो उसके साथ कैसे भागेगा। इन शॉर्ट प्लान को balance plan, sustainable plan, long term plan, achievable plan, right, ऐसा बनाया है। मैं आपको बोलना चाहूंगी, मैं आपको इनविटेशन देना चाहूंगी, क्योंकि फेसबुक पे उसको नहीं समझा सकते, इस लाइव में उसको नहीं समझा सक-, सकते। हम डेली रात को 8 बजे प्लान प्रेजेंटेशन कर रहे हैं, डेली 1000 लोगों का हमारा जूम फैमिली है, उस वो मतलब जल्दी से भर जाता है। तो आप लेट मत करना। अगर आपके पास लिंक, ये बहुत सारे लोग मेरे बहुत प्यारे लीडर, बहुत अच्छे लीडर अपना नंबर डाल रहे हैं, आप किसी भी अच्छे लीडर को कांटेक्ट करके 8 बजे का प्लान लिंक ले लीजिए। समझिए एक बार प्लान को, आप, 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 आप उसको कैलकुलेशन को देखिए, सिंगल लेग से भी लाखों करोड़ों की इनकम आएगी, सिंगल लेग से भी। मैं मैं बस आपको अगेन बहुत ज्यादा नहीं इसमें डिस्क्राइब करना चाहती प्लान के ऊपर। मैं प्लान देख के बहुत उत्साहित हूं, बहुत खुश हूं कि यार सबको बैलेंस करने वाला प्लान जो है बनाया है। नाउ मैं चाहती हूं कि आप एक बार उस प्लान को समझें। आठ बजे का जूम लिंक, हमारे बहुत सारे लीडर अपना नंबर डाल रहे हैं, आप उनमें से किसी को भी कांटेक्ट करिए और प्लान लिंक लेकर समझ लीजिए। एंड वेरी इंपॉर्टेंट प्लान के बाद एजुकेशन सिस्टम, बिकॉज इस इंडस्ट्री को लॉन्ग टर्म के लिए सस्टेनेबल मोड में पैसिव इनकम के लिए किया जाता है, और विदाउट एजुकेशन सिस्टम इसको सच में बहुत ही, अब मैं बोलूं कि वेल मैनर में आप जो है ना मैनेज नहीं कर पाएंगे। वेल मैनर में मैनेज करने के लिए सिस्टम तो चाहिए, और A one academy education system आपको ये आश्वासन देना चाहता है कि हम अपने एजुकेशन सिस्टम द्वारा एक अच्छा डायरेक्ट सेलर कैसे बने, एक सफल डायरेक्ट सेलर कैसे बने, एक अचीवर डायरेक्ट सेलर कैसे बने और इस इंडस्ट्री में एक अच्छा कंट्रीब्यूशन कैसे करें, ये जरूर सिखाएंगे। तो welcome to Astonea one family, and yes we are family, we are united, we are one. और इसके साथ में मोस्ट अचीवेबल जर्नी में आपका स्वागत है, मोस्ट फर्टिलाइज प्लेटफॉर्म पे आपका स्वागत है। सीरियसली मिलके इस 2024 हम बहुत बड़ा करेंगे। अब मेरा एक मैसेज है उन डायरेक्ट सेलर से। हम कई बार अपनी जर्नी में लगातार चलते चलते थकते हैं, टूटते हैं, नेगेटिव भी होते हैं। कई बार विश्वास का सीमा ये होता है और कई बार विश्वास टूटता भी है। मैं हमेशा एक लाइन बोलती हूं, विश्वास पर विश्वास करना सीखें। मैं जब पीछे कुछ जर्नी रही, बहुत सारी चीजें रही, तो मुझे लोग हमेशा बोलते थे कि थोड़ा संभल के, है ना, थोड़ा बच के। मैं हमेशा बोलती थी, जिसकी नैया संभाले कन्हैया, उसको डर क्या किसी भी भंवर का। तो ये जो लाइन है ना, ये मुझे हमेशा मोटिवेट कर देती है। मैं बिलीव करती हूं स्ट्रांगली ईश्वर पे, स्ट्रांगली बिलीव करती हूं। और मैं आपको बोलना चाहती हूं, आप भी करो। जिस भगवान को मानते हो ना, मैंने बोला विश्वास पर विश्वास करो, जिस भगवान को मानते हो ना उस पर विश्वास करो। अगर आपने ईमानदारी से काम किया है, आपका मेहनताना मरेगा नहीं। पूरी दुनिया को मेहनताना देने वाला आदमी, पूरे जो बड़ी ऑर्गेनाइजेशन होती है, जो बड़ी कंपनियां होती हैं, सैलरी देती है ना लोगों को। आप बड़े छोटे से व्यक्ति हैं, आपने घर पे किसी से काम करवाया है ना, आपने आपने एक एग्जांपल टोटी ठीक कराई अपने घर में किसी से, आप उस मजदूर को उसका पैसा देते हो ना। आपके घर में पंखा खराब हुआ, आपने किसी को बुलाया, उसकी सौ रुपए फीस थी, आपने उसे दे दिया, आप देते हो ना। आप मेहनताना मारते हो? नहीं मारते ना।
तो ऊपर वाला जो बहुत ईमानदार है और ईमानदार लोगों का साथ देता है, कैसे मेहनताना मार देगा आपका? आपको सफलता नहीं मिल रही, आपको डरने की जरूरत नहीं है कि आप ईमानदारी से मेहनत कर रहे हो, एक साथ इतना सारा देगा ना, इतना सारा देगा कि आप भी सोचोगे इतना सारा कैसे मिल गया। पहले छह साल मुझे इस इंडस्ट्री में बहुत कुछ नहीं मिला है। मैं अपनी जर्नी से आपको विश्वास दिलाना चाहती हूँ, लेकिन ईमानदारी और मेहनत से मैंने लगातार काम किया, मैं टूटी भी, मुझे लगा भी क्या मैं सफल हो पाऊंगी। इंडस्ट्री तो बहुत अच्छी है, इंडस्ट्री पे मेरा विश्वास हमेशा बहुत स्ट्रांग रहा, लेकिन क्या मैं सफल हो पाऊंगी, एक बार ये डर लगा था 2016 में। ध्यान से सुनना, 2016 में एक बार ये डर लगा था मुझे भी, लेकिन वही वाली बात कि भगवान पे विश्वास, भगवान से ही लड़ पड़े हम तो, कि अगर आपको हमें सफल ही नहीं बनाना था तो हम इस इंडस्ट्री में क्यों डाला, हम जॉब में चलते, हम जॉब कर लेते। इतने बड़े सपने ही नहीं देखते, इतने बड़े ख्वाब ही नहीं देखते, ये सोचते ही नहीं कि मम्मी को बड़ा घर बना के देंगे, ये सोचते ही नहीं कि पापा का सपना पूरा करेंगे। जॉब में तो सोचते ही नहीं है ना, अपना चलाना अपना करना, क्योंकि लिमिटेड इनकम होती है और कोशिश हमारी सोच भी होती है ना, तो हम कर नहीं पाते, है ना। इनकम शॉर्ट होती है, इनकम लेस होती है, सपने बड़े सारे बड़े हो जाते हैं, तो वो लेस इनकम में सपने बड़े कैसे पूरे होंगे, है ना। तो मैं भगवान से बोल पड़ी कि आपको अगर मुझे सपने पूरे नहीं कराने थे, बड़े सपने नहीं पूरे कराने थे, तो आपको मुझे इंडस्ट्री देना ही नहीं था। और यकीन मानिए उसके बाद से भगवान ने, मतलब जस्ट जिस महीने मैं मैं बात कर रही हूँ, जिस महीने हमने ऐसा किया उस महीने लाख रुपए का पे आउट, दो लाख का पे आउट, छह लाख का पे आउट, दस लाख का पे आउट, बाईस लाख का पे आउट, हमने लगातार ग्रोथ को देखा। क्योंकि पहले छह साल जो ईमानदारी से मेहनत की थी, फिर उसके बाद जो ईमानदारी से मेहनत की थी, भगवान ने सब भरकर एक साथ दे दिया। मैं आपको बोलूंगी फिर से विश्वास करना, टूटना मत। ये इंडस्ट्री सच में कमाल है, बेमिसाल है ईमानदार लोगों के लिए, मेहनती लोगों के लिए। और ये जो युग है ना, ये तो जो 2024 आया ना, ये जो साल है, ये सच में ईमानदार लोगों का साल है। ये अगर एज अ न्यूमेरिकल बात करें तो ये शनि का ईयर है, है ना। और शनि को बोला जाता है वो न्याय के देवता हैं। तो अगर पिछले कई साल आपको कामयाबी नहीं मिली है ना, ये मेरा है ना स्ट्रांगली बिलीव है कि उन्हें ये साल बहुत बड़ी कामयाबी मिलनी है। ईमानदार लोगों को न्याय मिलना है, मेहनती लोगों को न्याय मिलना है। ये न्याय का ईयर है जनाब, और आपको आपकी मेहनत का न्याय मिलेगा। न्याय मतलब आप इस साल जरूर सफल होंगे, ये मेरा विश्वास बोलता है।
विश्वास पर विश्वास करो और इस जर्नी में मिलकर आगे हम बढ़ते हैं। Wish you all the best, thank you so much. मेरी पूरी इंटायर फैमिली को जो डे वन से हमारे साथ में है, मेरी उस पूरी इंटायर फैमिली में जिन्होंने दीदी हम साथ हैं, दीदी हम साथ हैं, दीदी हम साथ हैं, and thank you so much. सच में आप सब लोग साथ हो और कहते हैं ना कि बाईस तारीख में जब हम मिल रहे हैं, है ना, वहां पर हम एक साथ जब आगाज करेंगे एस्टोनिया वन फैक्ट्री विजिट पे, हमारे जो फाउंडर लीडरशिप, हमारी सभी फाउंडर लीडरशिप वहां पर अवेलेबल होगी। वो अभी फाउंडर लीडर जो डे वन से एक स्ट्रांग पिलर बनकर हमारे साथ खड़े हैं, वो सब वहां पर जब उस जर्नी को देखेंगे, वो उस पूरी फैक्ट्री को देखेंगे, उस मैन्युफैक्चरिंग यूनिट को देखेंगे, वो जो मतलब छह लाख स्क्वायर फीट पे बना हुआ हमारा फैक्ट्री जहां पर इंटरनेशनल लेवल की मैन्युफैक्चरिंग हो रही है, मतलब आपको प्राउड फील होगा कि आप इस कंपनी का हिस्सा हो। बिकॉज डायरेक्ट सेलर मतलब Profit पार्टनर, आप उस ऑर्गेनाइजेशन के Profit पार्टनर हो जिसको हम शायद सपने में नहीं सोच सकते कि हम कभी ऐसी फैक्ट्री बनाएंगे। ऐसी फैक्ट्री को आप देखकर आप कहोगे आप इसका हिस्सा हो। यस, आप इसका हिस्सा हो, आप इसके Profit पार्टनर हो। साथ में बाईस तारीख को मिल रहे हैं, एक बड़ा आगाज कर रहे हैं। फरवरी में एक हम बड़ा सेमिनार कर रहे हैं। सो सारी इंफॉर्मेशन नंबर्स हैं कुछ आपके स्क्रीन पे, आप उन्हें जरूर कॉल करें। Wish you all the best, thank you so much. पूरे इंटायर भारत को, मेरी पूरी इंटायर टीम को, मेरे पूरे परिवार को, ये साल दो हज़ार चौबीस हमारा है। Thank you, thank you so much, wish you all the best.